पहली अप्रैल की इस वीडियो को मैं अलग अंदाज में स्टार्ट करना चाहूँगा दोस्तों। मेरा आपसे अनुरोध रहेगा, पहली अप्रैल को अप्रैल फूल ना बने। एक अप्रैल 2025 को बिटकॉइन का प्राइस यहाँ से तीन से पाँच गुना होने की संभावना है और आपके काफ़ी सारे ऑल्ट कॉइन्स जिसको आप होल्ड करके बैठे हो वो कम से कम दस गुना बढ़ सकते हैं। तो आज शपथ लेते हैं कि अच्छे फंडामेंटल वाले कॉइन्स को अगर हमने खरीदा है तो हम एक साल तक बेचने की कोशिश नहीं करेंगे। और मैं आपके लिए यहाँ पर हूँ आपको बताने का, अगर कुछ मैंडेट चेंज होती है, अगर मार्केट में कुछ बदलाव आता है, उसके लिए मैं आप, आपके लिए यहाँ पर हूँ। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप अगले एक साल में अपनी नेटवर्थ को मार्केट से ज़्यादा तेज़ी से बढ़ता हुआ देखना चाहते हैं तो आपको इस चैनल का हिस्सा रहना चाहिए। अभी अब देखिए काफ़ी उठापटक हो रही है मार्केट में, और हो भी क्यों ना। कल हमने देखा ऑप्शन एक्सपायरी का बड़ा दिन था। कल की वीडियो में मैंने काफ़ी डिटेल में ऑप्शन एक्सपायरी के बारे में कवर किया था, बात किया था कुछ ऑल्ट कॉइन्स के बारे में जो आपको खरीदने चाहिए। पिछली दो वीडियोस में हमने ऑल्ट कॉइन्स के बारे में काफ़ी डिटेल में कवर किया है। अब यहाँ पर हम एक नया पैटर्न देख रहे हैं। ऑल्दो बहत्तर हज़ार की हमारी एक रेजिस्टेंस लाइन है, बिटकॉइन का प्राइस मल्टीपल टाइम्स इस मिड लाइन में से रिजेक्ट होकर आ रहा है। अब I don't know उसका कारण क्या है कि लोकल रेजिस्टेंस यहाँ पर हमें बनती हुई दिखाई दे रही है। तो आई थिंक हम ट्रेंड्स का रिस्पेक्ट करेंगे, इसलिए हम यहाँ पर एक बीच में एक मीडियन लाइन यहाँ पर घोषित कर देते हैं कि एटलीस्ट ये इकहत्तर हज़ार दो सौ की लाइंस को हमें अगला भेदना ज़रूरी है। तो यहाँ पर बल्कि मैं एक टेम्प्रेरी लाइन बना देता हूँ। अल्टीमेटली इसी तरीके से हमारी ऑरेंज लाइंस बनी है जिन पे हमें कॉन्फिडेंस है। So this is our new line seventy one thousand three hundred and ninety four, जो काफ़ी ज़्यादा रेजिस्टेंस यहाँ पर काफ़ी नाक में दम कर रखा है, बिटकॉइन के प्राइस को ऊपर जाने से रोक रही है। बहरहाल ये हमारा अगला रेजिस्टेंस है और प्राइस नीचे की तरफ अड़सठ हज़ार चार सौ की तरफ जैसे प्राइस नीचे आ रहा है उसको नीचे सपोर्ट भी अच्छी खासी अवेलेबल है। हमने यहाँ पर एक लाइन और खींची है लॉन्ग टर्म टाइम फ्रेम में, जो कि है बिटकॉइन का ऑल टाइम हाई। अगर आप देखेंगे इस समय जद्दोजहद ऑल टाइम हाई के आसपास भी चल रही है, बट उससे इंपॉर्टेंट ये फ्रैक्टल मैं आपको पिछले तीन चार दिनों से दिखाता आ रहा हूँ, जिसमें मैंने आपको बताया वीकली टाइम फ्रेम पर ये जो नया स्टेप है, ये जो माइलस्टोन है, अगर आप इसको पिछली बुल मार्केट से रिलेट करके देखेंगे, अगर आप पहले वीडियो देख चुके हो तो आप ये पार्ट स्किप कर सकते हैं कि पिछली बुल मार्केट में तीन हिस्से थे। पहला हिस्सा था साइडवेज, दूसरा हिस्सा फिर से साइडवेज और उसके बाद तीसरा बड़ा बुल रन। अभी जो दूसरे हिस्से के बाद का बाद का जो पड़ाव है, ये ठीक उसी तरीके से हम अभी देख रहे हैं कि पहली दो red candles weekly candles red में आई थी, उसके बाद तीसरी अनडिसाइसिव कैंडल और चौथी महाबुल रैली की फिर से शुरुआत वाली कैंडल थी। इस बार ऐसा नहीं है कि आप इसको कंक्लूड कर लें कि अब बिटकॉइन का रन जो है वो तीन हफ्ते ही चलेगा, हो सकता है ज़्यादा हो, but in terms of pit stop milestone, इस बुल रन के बाद ये जो second phase of this run है, फर्स्ट ये था, इसके बाद साइडवेज, सेकंड ये था, इसके बाद हमने दो रेड देख ली हैं, एक ग्रीन अनडिसाइसिव कैंडल देख ली है, और अब यहाँ से जो आज इस हफ्ते की कैंडल है यकीन मानिए आप ज़रूर इस बात से टेम्परेरी गुस्सा होंगे कि अरे सोमवार होते ही बिटकॉइन का प्राइस एक हज़ार डॉलर नीचे चला गया, एक हज़ार डॉलर कुछ नहीं है। This could be a strategy कि आखिरी बार हम लॉन्ग्स को लिक्विडेट कर दें, बिटकॉइन का प्राइस नीचे ले जाए, मार्केट को पैनिक कर दें। आपने अक्सर देखा होगा एक बड़े पंप से पहले एक मार्केट शेकअप किया जाता है और इस समय जब मैं देख रहा हूँ अड़सठ हज़ार पाँच सौ के आसपास का बिटकॉइन का प्राइस है, आई फील कि ये वो शेकअप है बिना किसी न्यूज़ के, बिना किसी कारण के। सोमवार को I don't think any reason है कि बिटकॉइन का प्राइस सिक्सटी एट थाउजेंड पे होना चाहिए। बिटकॉइन का प्राइस इस हफ्ते में ज़रूर ऑल टाइम हाई पार करने की काफ़ी ज़्यादा संभावना रखता है। और आई थिंक जैसे मैंने आपको कहा है कि जब मार्केट पैनिकिंग हो, जब मार्केट रेड हो, तभी आपको खरीदना चाहिए। और ये इस वीक की कैंडल वैसे भी रेड खुली है, तो I think that itself is a good sign कि कैंडल का और रेड ओपन करना इज ऑलमोस्ट एक गारंटी कि कैंडल क्लोज होते होते ग्रीन हो जाएगी। तो I think that's also one motivation. But fractal ठीक उसी तरह से प्ले हो रहा है जैसे मैंने एंटिसिपेट किया था। पिछले दो तीन हफ्तों से मैं आपको बताता आ रहा हूँ इसके बारे में टाइम रहते। डोंट बी सरप्राइज्ड, जैसे मैंने वीडियो का टाइटल रखा, बिटकॉइन और ऑल्ट कॉइन्स के लिए ये हफ्ता करो या मरो है। और मेरे ख्याल से करो के ज़्यादा चांसेस है क्योंकि I don't think we can hear any negative news जो बिटकॉइन के लिए शायद अच्छी ना हो। और बिटकॉइन, जैसे मैं आपको कहता हूँ कि बिटकॉइन नामक किश्ती अगर ऊपर जाएगी, समुद्र ऊपर जाएगा, तो बाकी छोटी किश्तियों को, ऑल्ट कॉइन्स को अपने साथ ऊपर लेके जाएगा। तो I think that is why you should be rest assured. कल मैंने पिछली दो वीडियोस ऑल्ट कॉइन से डेडिकेटेड की थी, मुझे ज़्यादा नए प्रश्न नहीं आए, इसलिए आज की वीडियो में मैं ऑल्ट कॉइन्स नहीं कवर करूंगा। आपको कमेंट करना चाहिए कि आप बताइए कि which are the things that you would want to cover कल की वीडियो में, तो मैं कवर करूंगा। माफ़ी चाहूँगा अंग्रेजी बोलने के लिए, मेरे काफ़ी <laughs> दर्शक इस बात को अप्रिशिएट नहीं करते हैं कि मैं अंग्रेजी बोलूँ। Anyhow, so all time high के इस समय हम आसपास जद्दोजहद कर रहे हैं। आपको मैंने बताया था कि बिटकॉइन जब ऑल टाइम हाई ब्रेक क्रॉस करता है और या कोई भी एसेट ऑल टाइम हाई करती है तो उसके बाद वो प्राइस डिस्कवरी फेज में जाती है और यहाँ से प्राइस डिस्कवरी फेज अलग-अलग टूल्स को यूज़ करते हुए फिबोनाची को या किसी और टूल्स को आ, माना जा रहा है कि बिटकॉइन का प्राइस मिनिमम 83,000 डॉलर जो है आने वाले दिनों में टच करेगा। और बिटकॉइन 83,000 जाएगा तो पिछली दो वीडियोस में डेडिकेटेडली हमने इथेरियम के बारे में ग्रेटली बात की है, ऑल्ट कॉइन्स के बारे में ग्रेटली बात की है। इथेरियम भी उस स्टेज पर है जहां पर वो एक मैसिव ब्रेकआउट की तरफ देख रहा है। यदि आपको मौका मिलता है इथेरियम ग्रैब करने का, इथेरियम में पोजीशन बिल्ड करने का, तो उसको जाने मत दीजिए। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली अगर आपको मौका मिलता है सोलाना और अदर स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल वाले ऑल्ट कॉइन्स में पोजीशन बिल्ड बिल्ड करने का, तो मेरी सजेशन आपको रहेगी कि आप उस मौके को भी अपने हाथ से ना जाने दें, क्योंकि ये मौका आई थिंक बार बार नहीं मिलेगा। यू विल बी, मैं, मैं मुझे कहना नहीं चाहिए, बट आई थिंक हम रिग्रेट करेंगे इस अपॉर्चुनिटी को जो इस हफ्ते हमें देखने को मिल रही है। अगर हम स्टॉक मार्केट की तरफ जाएं तो स्टॉक मार्केट की तरफ से भी हमें अच्छी खबरें आ रही हैं। यकीन मानिए स्टॉक मार्केट का ऑल टाइम हाई ब्रेक करना, स्टॉक स्टॉक मार्केट का 10 पॉइंट ऊपर जाना बिटकॉइन को कहीं ज़्यादा ऊपर ले जाने की क्षमता रखता है। यहाँ पर मैं एक फ्रैक्टल के बारे में बात करूंगा जिसमें हम एक्यूमुलेशन फ़ेज़ के बारे में बात करेंगे। बिटकॉइन का एक्यूमुलेशन फ़ेज़ क्रॉस होने के बाद असली बुल मार्केट शुरू होती है, खासकर उन लोगों के लिए जिस जो मैंने पहला फ्रैक्टल दिखाया वीकली टाइम फ्रेम पर, जहाँ पर हम एक ऐसे पॉइंट पर है जहाँ पर एक महापंप आने की गुंजाइश है। अगर आप पिछली बुल मार्केट से कंपेयर करें तो जिस स्टेज पर हम हैं, इस स्टेज पर क्रॉस होने के बाद एक तो सबसे तीखे पंप आते हैं और एक सबसे ज़्यादा तेज़ी से ऊपर जाने वाली। यहाँ पर हम कंपेयर करेंगे 2015-16, 2019-20, एक्यूमुलेशन फेज आप देखेंगे रेड कलर में है, जिसको हम बियर मार्केट भी कह सकते हैं, जो ऑलमोस्ट एक डेढ़ साल तक चलने वाली बुल मार्केट होती है। उसके बाद जब हम एक्यूमुलेशन फेज से बाहर निकलते हैं तो उसके बाद आ, मतलब एक तरह से इनको पैरेलली रख के देखा गया है कि हम इस बुल मार्केट में कहाँ हैं। We have cross the accumulation stage, we have broken out. ये जो डॉटेड लाइन है इसको हम एक्यूमुलेशन स्टेज की लाइन कह सकते हैं। रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के बाद जो कर्व बन रहा है, इस समय हम कर्व की बिल्कुल दहलीज पर आप देखेंगे इस कर्व के बाहर निकलता है प्राइस और इस कर्व से कोसों दूर जाकर ऊपर रुकता है। सो यू कैन इमेजिन दोस्तों हम किस लेवल पर हैं इस बुल मार्केट में, both for bitcoin prices, both for, both for altcoin की जो मार्केट कैप है उसके संदर्भ में हम इस समय अपने ऑल टाइम हाई से कोसों दूर हैं दोस्तों। सो इसलिए पहली अप्रैल को फिर से मैं वही चीज़ दोहराना चाहूँगा कि अगर आप इनमें से किसी भी फ्रैक्टल में विश्वास करते हैं तो आपको यही हिदायत दी जाएगी कि मार्केट में बहुत सारा पैसा आने अभी बाकी है, आप अपनी पोजीशंस होल्ड करके रखिए। Don't try to unnecessarily get panic. जैसे इस समय मैं देख रहा हूँ वीडियो बनाते हुए मैं बार बार डाइग्रेस हो रहा हूँ कि बिटकॉइन का प्राइस काफ़ी ज़्यादा उठा पटक कर रहा है, सिक्सटी एट थाउजेंड्स में है। काफ़ी सारे लोगों को आज ये पैनिक देगा, हार्ट अटैक देगा। खासकर वही बात जो एक मीम चलता है ना कि जब बिटकॉइन नीचे जाता है तो आपके altcoin suddenly. Anyways positive news की बात करें तो बिटफिनेक्स हॉट वॉलेट से 8,800 बिटकॉइन करीब 627 मिलियन डॉलर के आ, खरीदे गए हैं। टेथर ने अनदर सेवन बिलियन डॉलर्स की। अब मैं टेथर के बारे में आपको बात करना चाहूँगा। टेथर शायद वर्ल्ड की सबसे प्रॉफिटेबल कंपनीज में से है। क्यों? क्योंकि उनका यूएसडीटी कॉइन जिसकी मार्केट कैप करीब करीब 100 बिलियन डॉलर्स है, वो उससे ट्रेजरी बॉन्ड खरीदते हैं। बॉन्ड इस समय पाँच परसेंट का इंटरेस्ट दे रहे हैं। हर साल आपके स्टेबल कॉइन्स को इशू करने के लिए यूएसडीटी को पाँच बिलियन डॉलर का प्रॉफिट होता है। ये पब्लिक लिस्टेड कंपनी नहीं है, इसलिए इनको रिपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। बट इमेजिन कीजिए कि दे हैव कमिटेड कि ये इस पूरी अमाउंट से बिटकॉइन खरीदेंगे। सेवेंटी फाइव थाउजेंड बिटकॉइंस जो हैं इनके पास इस समय है करीब सेवन पॉइंट सिक्स बिलियन डॉलर से। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि हमारे पास कितने कैटलिस्ट हैं, कितनी कंपनियां हैं यूएसडीटी जैसी जो बिटकॉइन खरीदने के लिए तत्पर हैं। अच्छा, ये हफ्ता थोड़ा सा इसलिए भी एक्साइटिंग है, ऊपर नीचे जाएगा क्योंकि फेड पावल की वेंसडे को मीटिंग है, यूएस का जोल्ट डेटा है जॉब्स का, और मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई, शायद यही कुछ नंबर शायद रिलीज हो रहे होंगे, इसलिए मार्केट इतना वॉलेटाइल है इस समय। आप अपनी कुर्सी की पेटियां बांधे रखिए, ये हफ्ता मेरे विचार से एक नया कीर्तिमान स्थापित करेगा बिटकॉइन के प्राइस के लिए। और जब ये समुद्र तल उठता है दोस्तों, याद रखिएगा कि ये सारी किश्तियों को साथ में लेकर ऊपर जाता है। सो डोंट वरी.
ये फ्रैक्टल प्ले होगा, ये हफ्ता हमारे लिए एक मैजिकल हफ्ता जाएगा और I am here for you anyways. आज मैं थोड़ा जल्दी में, इसलिए मैं आज गिव अवे सवाल स्किप करूंगा। Type your favourite altcoin जिसके बारे में आप कल कवरेज चाहेंगे। इस हफ्ते बने रहिए, जुटे रहिए और डटे रहिए और अपने माता पिता का ख्याल रखिए दोस्तों, क्योंकि वही आपके लिए सबसे बड़ी ब्लेसिंग है, वही सबसे ज़्यादा काम आने वाली है। धन्यवाद, जय हिंद।